इस वीडियो में हम आपको बताएंगे guntur karam मूवी की रिलीज डेट और ये मूवी हिंदी में आएगी या नहीं, हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखना। पहले ये मूवी 13 जनवरी को रिलीज होने वाली थी थिएटर्स में, लेकिन बाद में कुछ न्यूज आया था कि इस मूवी का रिलीज डेट पोस्टपोन हो जाएगा और ये मूवी हमें अप्रैल के महीने में देखने को मिलेगी। लेकिन इसी महीने के 9 अगस्त को mahesh babu के बर्थडे पर इस मूवी से दो नए पोस्टर को रिलीज करके इस मूवी के मेकर्स ने ये कंफर्म किया है कि ये मूवी 13 जनवरी को नहीं, ये मूवी हमें 12 जनवरी को देखने को मिलेगी थिएटर्स में। ये कोई छोटी मोटी मूवी नहीं है, फिर भी इस मूवी के साथ बहुत सारे इशू चल रहे हैं। दो तीन दिनों में हमें इस मूवी से कुछ ना कुछ सुनने को मिल ही जाता है। इस मूवी में हमें इतने बड़े सुपरस्टार mahesh babu देखने को मिलेंगे और इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं तेलुगु इंडस्ट्री के जाने माने डायरेक्टर त्रिविक्रम। फिर भी पता नहीं क्यों इस मूवी के साथ इतने सारे इशू चल रहे हैं। पहले हमें इस मूवी के लीड रोल में पूजा हेगड़े एंड Sreeleela देखने को मिलने वाली थी, लेकिन बाद में पूजा हेगड़े को इस मूवी से हटा दिया गया और पूजा हेगड़े के रोल को अभी Sreeleela कर रही हैं और Sreeleela के रोल को अभी मीनाक्षी चौधरी कर रही हैं। तो अभी इस मूवी के लीड रोल में हमें मीनाक्षी चौधरी एंड Sreeleela देखने को मिलेंगी। बात करते हैं इस मूवी के हिंदी वर्जन के बारे में। जब इस मूवी को पहले बार अनाउंस किया गया था, जब इस मूवी का टाइटल भी कंफर्म नहीं हुआ था, तब इस मूवी को पान इंडिया अनाउंस किया गया था और ये मूवी हिंदी में भी रिलीज होने वाली थी। लेकिन जब इस मूवी के टीजर को रिलीज किया गया तो वहां पर कहीं पर भी इस मूवी के हिंदी वर्जन के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया गया, क्योंकि ये मूवी अनाउंस होने के बाद और टीजर आने के बीच में इस मूवी के स्क्रिप्ट में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, तो इसलिए अब इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में रिलीज नहीं किया जाएगा। अब ये मूवी सिर्फ आपको तेलुगु लैंग्वेज में देखने को मिलेगी 12 जनवरी को। mahesh babu की पहली pan India movie S S A B twenty nine ही आएगी, जिसे एस एस राजामौली डायरेक्ट कर रहे हैं। उससे पहले mahesh babu की कोई भी पान इंडिया मूवी रिलीज नहीं होने वाली। जैसे आपको बाकी के साउथ मूवीज देखने को मिलती हैं, उसी तरह guntur karam मूवी आपको थिएटर में रिलीज होने के कुछ महीने के बाद टीवी या फिर ओटीटी पर देखने को मिल जाएगी हिंदी लैंग्वेज में। हमें जैसे ही इस मूवी से और कोई भी अपडेट मिलता है हम आपको बता देंगे। आप इस मूवी को देखने के लिए इंटरेस्टेड हैं या फिर नहीं, हमें कमेंट पर बताना। हम यहाँ पर ऐसे ही नए नए मूवीज की अपडेट देते रहते हैं, तो जाते जाते इस वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।